नमस्कार दोस्तों, तो जिस टॉपिक पर आज हम चर्चा करने वाले हैं वो ये है कि हाँ जी, कैसे आप शुरू कर सकते हैं अपनी स्पोर्ट्स इवेंट कंपनी। मतलब एक ऐसी कंपनी जिसके थ्रू आप स्पोर्ट्स के इवेंट्स करा सकते हैं मल्टी स्टेट्स में, मल्टी टीम्स के बीच में, और अच्छी तरीके से आप उसको आगे ले जा सकते हैं। तो अगर देखा जाए तो आप स्पोर्ट्स इवेंट्स कंपनी को कैसे शुरू करेंगे, उसके लिए चर्चा में हमारे साथ हैं रचित जी। रचित जी एक्सपर्ट हैं। रचित जी, हमें बताइए कि हाँ जी, स्पोर्ट्स इवेंट्स कंपनी होती क्या है और कैसे शुरू कर सकते हैं और कौन कौन इसको शुरू कर सकता है।
देखिए, स्पोर्ट्स इवेंट कंपनी कोई भी एक ऐसी कंपनी थी जो कि स्पोर्ट्स के जो अलग अलग डिफरेंट स्पोर्ट्स होते हैं उनके इवेंट्स को ऑर्गेनाइज कराने का काम रहता है। सपोज फॉर एग्जांपल क्रिकेट को ले लें, आपके पास दो दो, दो से चार टीम्स हैं, एक ऐसी मीडिएटर वाली कंपनी आ गई जो उनको पूरा ऑर्गेनाइज कर रही है, जैसे कि ग्राउंड का व्यवस्था कर रही है, किट्स की व्यवस्था कर रही है और प्लेयर्स ला के वो खिलवा रही है, उसमें एक छोटा सा अपना कमीशन चार्ज कर रही है। तो बेसिकली ये क्या होता है, सारी सारी चीजों को मैनेज करते हैं। फॉर एग्जाम्पल एम्पायर ला के दिया है, बॉल ला के दिए, किट बैग्स ला के दिए हैं, और जो लोग इनके साथ जुड़ के खेलना चाहते हैं वो उनके साथ जुड़ के खेल सकते हैं। तो इस तरीके स्पोर्ट्स इवेंट कंपनी मैनेज होती है। फॉर एग्जांपल बैडमिंटन का कोर्ट एक ऑर्गेनाइज ऑर्गेनाइज कर लिया, वहाँ पे टूर्नामेंट करा दिया। तो इस तरीके का ये पूरा का पूरा जो मैनेज करने का जो होता है, प्रॉब्लम सॉर्ट आउट जो होता है, वो एक स्पोर्ट्स इवेंट कंपनी करती है। तो स्पोर्ट्स इवेंट कंपनी कोई भी व्यक्ति स्टार्ट कर सकता है जो कि एक फॉर एग्जांपल स्पोर्ट्स का इंडिविजुअल है या कोई नया business startup as a startup करना चाहता है, वो भी इसको स्टार्ट कर सकता है। अगर आपको एक अच्छा नेटवर्क है तो भी आप इसको स्टार्ट कर सकते हैं। इसमें कोई क्वालिफिकेशन या एज लिमिट की रिक्वायरमेंट नहीं है, बस आपके पास एक प्रॉपर पैन कार्ड होना चाहिए और आप अट्ठारह साल से ऊपर होने चाहिए, जिससे कल को आप अपनी कंपनी और अपना रजिस्ट्रेशन अपने नाम पे कर पाए। तो स्पोर्ट्स इवेंट कंपनी काफी ज्यादा अच्छा बिजनेस है आज की तारीख में और कोई भी व्यक्ति उसको स्टार्ट कर सकता है। ऐसा कोई वो नहीं है कि भाई कोई एज बार नहीं है और कोई भी इसको स्टार्ट कर सकता है।
ओके सर, थोड़ा सा मार्केट स्टैट्स और इंडस्ट्री अपॉर्चुनिटी क्या बोलते हैं इसको लेके कि हाँ जी, किस तरीके से इस बिजनेस को मार्केट अपॉर्चुनिटी है।
देखिए देखिए इवेंट्स का काम आज का काम नहीं है, बहुत पुराना काम है। बस अब हम इसको इवेंट में एक स्पेसिफिक नाम दे रहे हैं स्पोर्ट्स का। बट इसका मार्केट एटलीस्ट India में जो सी ए जी आर कहता है तो 10 से 12% की हर साल एनुअल ग्रोथ रेट है और 10,000 करोड़ का मार्केट है India India के अंदर, जो कि है। इसको अगर आप प्रॉपरली टैप कर लें तो आप इसमें अच्छा पैसा कमा सकते हैं। तो वो अब आपको देखना है कि आप कैसे अपनी स्किल्स को एक चैनलाइज वे में करके मार्केट के अंदर घुस के एक अपनी जगह बना सकते हैं। तो उसके लिए आपको थोड़ा बहुत रिसर्च करनी पड़ेगी, एनालाइज करना पड़ेगा मार्केट को। बट हाँ, मार्केट में दम बहुत है अभी भी, और 2030 तक तो कोई भी आप काम अगर आप बिजनेस स्टार्ट करते हैं तो आपको अपॉर्चुनिटीज ही अपॉर्चुनिटीज है आपकी।
ओके ओके सर, थोड़ा सा ये भी बताइए कि हाँ, इस बिजनेस को शुरू करने में क्या लाइसेंस, क्या क्या रजिस्ट्रेशंस और किस तरीके से हमें अपनी कंपनी सेटअप और बाकी सारी चीजें करनी पड़ेंगी।
देखिए, इवेंट मैनेजमेंट की जैसे कंपनी बनाई जाती थी पहले, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी फॉर्म होती है इसके अंदर, क्योंकि ये आप अपने फंड से ही सारा काम करेंगे जितना भी होगा। इसमें डोनेशन वोनेशन का सिस्टम थोड़ा कम रहता है, क्योंकि आप इसमें स्पोर्ट्स से किसी एक स्पोर्ट्स का काम नहीं कर रहे हैं, आप एक एज अ मैनेज कर रहे हैं चीजों को और चैनलाइज वे में उसको प्रेजेंट कर रहे हैं। तो आप एज अ स्पोर्ट्स मैनेजर हैं, तो आप इसको as a private limited company form कर सकते हैं, वन पर्सन कंपनी में फॉर्म कर सकते हैं, या फिर आप इसमें एज अ एलएलपी भी फॉर्म कर सकते हैं। ये तीन से चार वेज होते हैं जिसमें कि आप अपनी कंपनी इनकॉर्पोरेट करके और आगे अलग अलग तरीके की सर्टिफिकेशन, जैसे आईएसओ सर्टिफिकेशन हो गया, स्टार्टअप India में रजिस्ट्रेशन हो गया कि आप अपने आप को एज अ स्टार्टअप दिखा रहे हैं, उसके बाद आप ट्रेडमार्क अप्लाई कर सकते हैं। तो एक आपकी ब्रांड क्रिएशन हो जाएगी मार्केट में, और आप उसको प्रॉपर वे में उसकी मार्केटिंग स्टार्ट कर सकते हो और अपना बिजनेस को सेटअप आप बना सकते हैं पूरा का पूरा। बाकी आपके पास एक ऑप्शन है सेक्शन एट कंपनी, अगर आप एनजीओ के फॉर्म में करना चाहते हैं। बट ये है कि एनजीओ का फॉर्म में क्या होता है, आप अगर स्पेसिफिक चलेंगे तो ज्यादा बेटर रहेगा। ये स्पेसिफिक नहीं है, आप इसमें कोई भी तरीके का स्पोर्ट्स का काम कर सकते हैं, तो ज्यादा बेटर रहेगा आप इसे प्राइवेट लिमिटेड के फॉर्म में ही इसका स्टार्ट करें।
Okay okay, thank you. Sir, digital marketing strategy क्या रहेगी अगर हम इसको शुरू कर सकते हैं तो कैसे हम इसको डिजिटल मार्केटिंग का यूज करके इस बिजनेस को बढ़ा सकते हैं?
देखिए, डिजिटल मार्केटिंग आप इसमें सबसे ज्यादा बेटर क्या रहेगा, आप ऑर्गेनिक डिजिटल मार्केटिंग ही करेंगे तो ज्यादा बेटर रहेगा। बाकी आप स्पेसिफिक कैंपेन्स चला सकते हैं, क्योंकि आप एक तरीके के स्पोर्ट्स इवेंट में काम नहीं करने जा रहे हैं। आपका मेन एम क्या है कि आप हर तरीके के स्पोर्ट्स को रेगुलेट कर पाए और हर तरीके के स्पोर्ट्स को मैनेज करके खिला पाए। तो मेनली आपको क्या है, कॉन्टेक्ट बिल्डिंग, नेटवर्किंग आपको इसमें फिजिकली ज्यादा से ज्यादा करनी है। और बाकी एक अपनी एक वेबसाइट का एक अच्छा प्लेटफॉर्म बनाना जिसमें कि आप स्पेसिफिक एड कैंपेन्स चलाएँगे, जैसे कि क्रिकेट का चलाया, फुटबॉल का चलाया, बैडमिंटन, हॉकी, या जिस तरीके जो भी आप किसी भी चीज को आप ऑर्गेनाइज अगर आप करें तो आप उसके स्पेसिफिक एड कैंपेन्स चला सकते हैं। बट आपका जो मेन फोकस रहेगा वो आपकी नेटवर्किंग, फिजिकल नेटवर्किंग, बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशन से मिलना जुलना लोगों से, और साथ साथ सरकारी लोग हो गए, स्कूल्स हो गए, इन सब जगहों पे आप लोगों को अपनी एक पहुँच बनानी पड़ेगी जिससे कि आप लोगों को इकट्ठा कर सकें और आपके साथ लोग जुड़े। क्योंकि ये ऐसा काम नहीं है कि इसमें पाँच छह लोग जुड़े और आपका काम हो गया। आपको हर तरीके का नेटवर्क टैप करना पड़ेगा, यानी कि आपको ये भी पता होना चाहिए कि भाई क्रिकेट के बैट कहाँ बनते हैं, बैडमिंटन की मार्केट कहाँ पर है, कि भाई कहाँ से हमें इक्विपमेंट्स का इंतजाम करना है और कहाँ पे उसके फिर जो उनको खिलाना कहाँ पर है। आपके पास प्रॉपर सेटअप्स होने चाहिए, जो आपके स्टेडियम्स होते हैं उनसे आपका टाई अप होना चाहिए। बैडमिंटन अगर आप करवा रहे हैं टूर्नामेंट तो बैडमिंटन कोर्ट वालों से सेटअप होने चाहिए अलग अलग लोकेशंस पे। तो बेसिकली सारा का सारा काम फिजिकल नेटवर्किंग पे ही ये अ, बना हुआ है, क्योंकि जितना आप फिजिकल नेटवर्किंग करेंगे उतना ज्यादा आपके लिए बेटर रहेगा और उतना ही ज्यादा आपको काम की अपॉर्चुनिटी आपके लिए खुलेगी।
बिल्कुल बिल्कुल, थोड़ा सा बताएँ सर, business models क्या रहेंगे अगर हम स्पोर्ट्स इवेंट्स कंपनी बनाते हैं तो?
देखिए, business models कई तरीके के रहते हैं। आप एज अ सोशल मीडिया में काम कर सकते हैं, पेड एडवर्टाइजिंग कर सकते हैं, ट्रेनिंग एंड एजुकेशन पर्पस का काम कर सकते हैं, इवेंट मैनेजमेंट में जा सकते हैं, कंसल्टेंसी प्रोवाइड कर सकते हैं और एथलेटिक के रिक्रूटमेंट्स और उनको एथलेटिक्स को ट्रेन करने का भी काम कर सकते हैं। साथ साथ आपकी एक इसमें फ्रेंचाइजी मॉडल होता है, फ्रेंचाइजी मॉडल के बेस पे भी आप काम कर सकते हैं। तो ये कुछ चार से पाँच तरीके हैं जिनमें आप अपना वर्क को स्टार्ट कर सकते हो और काम कर सकते हैं। इसमें सबसे बेटर जो रहेगा आपके लिए वो रहेगा ट्रेनिंग एंड एजुकेशन का और साथ में इवेंट मैनेजमेंट का जो मेन आपका रहेगा, जिसमें कि आप अलग अलग स्पोर्ट्स पर्सनल को इवेंट प्रोवाइड, ट्रेनिंग प्रोवाइड करेंगे, साथ साथ उन्हें एजुकेट करेंगे। उसके बाद आप उस उन्हीं बच्चों को साथ में उनको लेकर उनके उनके साथ आप अपना स्पोर्ट्स के इवेंट्स को ऑर्गेनाइज कराएँगे, जिससे कि आपकी ऑटोमेटिकली मार्केटिंग और अ, आपका जो मार्केट में नेम है वो बनना शुरू हो जाएगा ऑटोमेटिकली।
ओके सर, रेवेन्यू मॉडल्स के बारे में भी बताइए कुछ।
देखिए, रेवेन्यू में आप आप चार्ज कर सकते हैं, सब्सक्रिप्शन मॉडल कर सकते हैं, इवेंट मैनेजमेंट की जो कंपनी होती है प्रोफेशनल फीस चार्ज कर सकते हैं, वन टाइम कोर्स फीस जो होती है। साथ साथ आप इसमें कमीशन भी ले सकते हैं। किसी एथलीट का अगर आप कोई प्लेसमेंट कराते हैं, सपोज आपके यहाँ पे कोई बच्चा अ, अपने आप को स्किल्स एनहेंस करके गया, आपने उसको सर्टिफिकेट दिया है, उसके आप प्लेसमेंट में भी हेल्प कर सकते हैं। तो ये कुछ तरीके होते हैं जिस तरीके से आप इसको जनरेट कर सकते हैं।
ओके सर, थोड़ा सा बताएं कि कोई केस स्टडी अगर आपके पास हो इससे रिलेटेड।
देख, केस स्टडी बिल्कुल है। केस स्टडी में क्या है, खेलो एकेडमी के नाम से एक काफी बड़ी एकेडमी है बैंगलोर बेस्ड। तो वो क्या करते हैं, होलिस्टिकली एथलीट डेवलपमेंट पे फोकस करते हैं, ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हैं, साथ साथ एकेडमिक एजुकेशन प्रोवाइड करते हैं। और साथ साथ वो क्या करते हैं, उनका रेवेन्यू मॉडल जो है कॉम्प्रिहेंसिव फीस चार्ज करते हैं एथलीट से, जिसमें कि उनकी इंक्लूडिंग होती है training, education and accommodation. Basically successful क्यों हो पा रहे हैं? क्योंकि इनकी कोचिंग जो स्टाफ है बहुत ज्यादा अच्छी क्वालिटी का है, इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत अच्छा डेवलप कर रखा है और उनका फोकस क्या है, ऑल राउंड डेवलपमेंट करना एथलीट्स की। तो इन सब चीजों पर ये लोग फोकस्ड हैं। अगर कोई भी व्यक्ति स्टार्ट करना चाहता है तो इसका एक एग्जाम्पल लेकर वो अपने अकेडमी को एक अच्छा नाम दे सकता है और अपना स्टार्टअप कर सकता है।
ठीक है सर। तो दोस्तों देखा आपने, रचित जी ने बहुत ही अच्छी तरीके से पूरा विवरण दिया। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है रिलेटेड कि हाँ जी किस तरीके से रजिस्ट्रेशन होंगे, क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, कितना टाइम पीरियड में रजिस्ट्रेशन हो जाते हैं, या आपकी कोई रिक्वायरमेंट है बिजनेस प्लानिंग को लेके कि इसको कैसे स्ट्रक्चर करें, कैसे बिजनेस प्लान को एग्जीक्यूशन तक लेके जाएं, या आप जानना चाहते हैं इसकी डिजिटल मार्केटिंग के बारे में कि कैसे डिजिटल मार्केटिंग होगी और इसे ग्रो कराया जाएगा इस बिजनेस को, तो आप नीचे दिए हुए नंबर पे इस चीज़ के बारे में सारी जानकारी ले सकते हैं। Thank you Rachit ji.
दोस्तों ये वीडियो कहीं से कहीं तक किसी भी तरीके का एडवर्टीजमेंट ना है, ना इसे माना जाए ना इसे समझा जाए, सिर्फ एक ट्यूटोरियल वीडियो है नॉलेज पर्पसेस के लिए। Thank.